रोमांटिक एज के बड़े ही इंपॉर्टेंट फिगर William Wordsworth की बड़ी ही प्यारी पोएम द टेबल्स टर्न को गाइस हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं, जो उनके कलेक्शन लिरिकल बैलेड में 1798 में पब्लिश हुई थी और इसको 1798 में ही लिखा गया था। एक बैलेड फॉर्म में है, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसका जानर पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा ये एक बैलेड फॉर्म में है। ओके, और lyrical ballad you know very well S T Coleridge और William Wordsworth का ज्वाइंट वेंचर था, जिसमें 23 पोएम थी, 19 William Wordsworth की थी, 4 एस टी कॉलरिज की पोएम थी। ये सारी चीजें बेसिक से मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। तो मैं उदय आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel English by Uday sir पर। गाइस फटाफट इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन प्रेस कर लें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बड़ी ही इंपॉर्टेंट पोएम टेबल्स टर्न को। बेसिक से पढ़ेंगे, सारे की फैक्ट्स हम लोग डिस्कस करेंगे एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं इस पोएम में इंपॉर्टेंस ऑफ नेचर को बताया गया है, किस तरह से नेचर हमें, अ, प्रभावित करती है, किस तरह से नेचर हमारी टीचर है, वो हमारे गुड हमारे बैड सारी चीजों का ध्यान रखती है, किस तरह से नेचर ने हमें इन्फ्लुएंस किया है, सारी चीजें इसमें आपको देखने को मिलेंगी। तो चलिए टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, बेसिक से हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, और आप लोग फटाफट, आप अगर आपके पास कोई बुक है या पीडीएफ है तो उसको आप खोल लीजिए ताकि बेसिक से जो चीजें मैं बता रहा हूं आप समझ पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Written in 1798, the Tables Turned, पहले ही मैं आपको बता चुका हूं इसको कब लिखा गया, 1798 में लिखा गया। And the same year publish in his collection lyrical ballad, और इसी साल इसको लिरिकल बैलेड में पब्लिश कराया गया था। 32 लाइंस की पोएम है, 8 क्वाट्रेन्स में या आप कह सकते हैं 8 स्टैंजाज में इसको डिवाइड किया गया है। हर स्टैंजा में 4 लाइन है, 4 लाइन है तो जाहिर सी बात है क्वाट्रेन फॉर्म में होगी। और इसकी अगर राइमिंग स्कीम की बात करें तो ए बी ए बी, ये इसकी हर स्टैंजा की राइमिंग स्कीम है गाइस। ओके, और जैसा कि मैं पहले ही आपको बता चुका हूं कि इसमें इंपॉर्टेंस ऑफ नेचर को बताया गया है कि नेचर ही हमारी रियल टीचर होती हैं। बुक्स को पोइट ने बिल्कुल खाली पत्ते बताया है, बैरन लीव्स बताया है, यानी बुक्स से आपको कुछ नहीं पता चलने वाला है, राइट। जो कुछ भी आपको पता चलेगा नेचर से ही पता चलेगा। यानी कि रियल वर्ल्ड, जो रियल वर्ल्ड है उसे आप जानना चाहते हैं, जो रियल वर्ल्ड है, प्योर वर्ल्ड है, जिसमें कोई चालाकी नहीं है, वो सब आपको नेचर ही बता सकती है। नेचर की ही स्टडी आपको करनी पड़ेगी, नेचर को ही आपको महसूस करना पड़ेगा, फील करना पड़ेगा। यानी आप जानते हैं वर्ड्सवर्थ नेचुरल पोएम्स के लिए, नेचर की पोएम्स के लिए जाने जाते हैं। रोमांटिक, अ, पीरियड का मतलब पहले ही मैंने आपको बताया कि रोमांस किसी मेल या फीमेल के, अ, साथ नहीं, बल्कि रोमांस विथ नेचर, जो वर्ड्सवर्थ का मोटिव था वो यही था। तो ये सारी चीजें पहले भी आपको बताई गई हैं। तो चलिए टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, इसमें देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्ट्स गाइस। तो ये मैंने दे दिया, इसका पीडीएफ भी मैं आपको दे दूंगा ताकि आप नोट डाउन उसको कर सकें। ओके, तो रिटन इन 1798, इस पोएम को कब लिखा गया? 1798 में लिखा गया। And the same year published in his collection Lyrical Ballad. Same year इसको पब्लिश कराया गया इनके कलेक्शन लिरिकल बैलेड में। इसका जानर क्या है गाइस? तो it is a, it is a ballad. ये क्या है? एक बैलेड है। 8 स्टैंजाज में डिवाइडेड है। हर स्टैंजाज में कितनी लाइन है? 4 लाइंस है। यानी आप ये कह सकते हैं, चाहे आप इसको 1 स्टैंजा कहें, चाहे इसको 1 क्वाट्रेन कहें, क्योंकि अगर 4 लाइंस हैं तो ये क्वाट्रेन फॉर्म में है। टोटल अगर देखा जाए तो इसमें 32 लाइंस हैं गाइस। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इसमें लाइंस कितनी है, तो 32 लाइंस की ये पोएम है, राइट। 8 स्टैंजाज में डिवाइडेड है, हर स्टैंजा में 4 लाइन है गाइस। राइमिंग स्कीम की अगर हम बात करें तो ईच क्वाट्रेन की जो राइमिंग स्कीम है, राइमिंग स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट होती है, कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। तो अगर हम राइमिंग स्कीम की बात करें तो इसकी राइमिंग स्कीम है ए बी ए बी। हर क्वाट्रेन की जो राइमिंग स्कीम है गाइस वो ए बी ए बी है, आप देख भी सकते हैं पोएम में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए पोएम स्टार्ट करते हैं, जो बाकी की चीजें हैं वो हम लोग इस पोएम में ही स्टडी करेंगे। ओके, तो देखिए पहला स्टैंजा आपके सामने ये रहा। Up up my friend and quit your books, बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है। यानी उठो उठो मेरे दोस्त और अपनी बुक्स यानी किताबों को छोड़ दो, यानी ए दोस्त उठो अब पढ़ना बंद भी करो। अप अप माय फ्रेंड्स, कई बार ये लाइन पूछ ली जाती है कि ओपनिंग लाइन। मैं ये भी बता दूं 8 स्टैंजा है तो ये आपका पहला स्टैंजा है। तो up up my friend, poet यहाँ अपने दोस्तों से क्या बोल रहे हैं कि इन किताबों को छोड़ो, उठो, अब पढ़ना बंद भी करो। ऐसा वो क्यों कह रहे हैं आगे आपको पता चलेगा। ओके, और surely you will grow double, और surely you will grow, grow double, यानी अगर तुम ऐसा नहीं करते हो तो क्या होगा, तुम बैठे बैठे मोटे हो जाओगे, अपने साइज के डबल हो जाओगे। श्योरली तुम क्या हो जाओगे, डबल हो जाओगे। अगर तुम, अब कोई भी व्यक्ति अगर एक ही जगह, एक ही जगह बैठा रहेगा तो जाहिर सी बात है मोटा हो जाएगा। यही पोइट यहाँ बताना चाहते हैं कि इन किताबों को छोड़ो, उठो, वरना निश्चित तौर पे तुम अपने साइज के डबल हो जाओगे। ठीक है, आगे देखते हैं। Up up my friend and clear your looks, why all this toil and trouble, यानी उठो उठो मेरे दोस्त, अपने चेहरे के एक्सप्रेशंस और लुक्स को दूर करो, यानी खुश हो जाओ, हैप्पी हो जाओ। कहने का मतलब है ये इतना सीरियस क्यों हो, सीरियसनेस हटा दो, राइट, क्लियर करो। जो बुक्स को पढ़ के तुम इतना सीरियस हो, राइट, इस मेटेरियलिस्टिक लाइफ में तुम इतना सीरियस हो, चीजों को जानकर, साइंस को जानकर क्यों इतना तुम सीरियस हो, इन चीजों को हटा दो। और why all this toil and trouble, और ये इतना हार्डवर्क, मेहनत और परेशानी किसके लिए, क्यों इतना परेशान हो, क्यों इतना कंफ्यूज्ड हो, राइट, ये सारी चीजें छोड़ दो। तो पहले स्टैंजा में वो अपने फ्रेंड से क्या कह रहे हैं कि उठो उठो, इन किताबों को छोड़ दो, नहीं तो बैठे बैठे तुम डबल हो जाओगे, मोटे हो जाओगे। Up up my friends and clear your looks, यानी ये इतनी सीरियसनेस क्यों है, इसको हटा दो, अपने एक्सप्रेशन को खत्म करो। Why all this toil and trouble, यानी इतनी मेहनत और परेशानी किसके लिए, क्यों इतना कंफ्यूज हो, इन सब चीजों को छोड़ दो। तो ये आपका पहला स्टैंजा था, कई बार एग्जाम में पूछा गया है।
आगे देखते हैं, the sun above the mountains head, यानी सूरज अब पहाड़ों के ऊपर आ गया है, यानी उनके सर के ऊपर आ गया। और ऐसा कब होता है? तो इवनिंग में होता है। A freshening lustre mellow, a freshening lustre mellow का मतलब क्या है अभी आगे आपको पता चलेगा। Through all the long green fields has spread his first sweet evening yellow, यानी वो क्या कह रहे हैं, जो सूरज है वो पहाड़ों के सिर पर आ गया, पहाड़ों के ऊपर आ गया है। आ फ्रेशनिंग लेस्टर मेलो यानी बहुत ही शानदार रोशनी, लेस्टर मेलो का मतलब है बहुत ही शानदार रोशनी और खुशबू, राइट, चारों ओर फैली हुई है, आनंदित कर देने वाली रोशनी और खुशबू चारों ओर फैली हुई है। कहां फैली हुई है? Through all the long green fields has spread, जो इन लंबे और हरे मैदानों में, कहां फैल गई है? इन लंबे और हरे मैदानों में फैल गई है। चारों ओर ऐसी खुशबू और रोशनी आप देख सकते हैं दोस्तों, जो इन लंबे और हरे मैदानों में फैल गई है। His first sweet evening yellow, और सूरज की रोशनी के कारण ये जो हरे और लंबे मैदान है ना, ये कैसे नजर आ रहे हैं? ये येलो नजर आ रहे हैं, यानी सूरज की रोशनी की वजह से जो घास है वो गोल्डन दिखाई पड़ रही है। कैसी दिखाई पड़ रही है? गोल्डन। तो इस सेकंड स्टैंजा में वो क्या कह रहे हैं कि जो सन है वो माउंटेन के सर पर आ गया है और एक खुशबूदार खुशबूदार रोशनी, शानदार रोशनी चारों ओर फैल गई है जो आनंदित कर देने वाली है। और वो कहाँ फैल गई है? लॉन्ग ग्रीन फील्ड्स, राइट, इन लंबे हरे घास के मैदानों में फैल गई है। और वो जो घास के मैदान है वो कैसे नजर आ रहे हैं? तो गोल्डन नजर आ रहे हैं। ठीक है, आगे देखिए थर्ड स्टैंजा हम देखते हैं और इसमें टू बर्ड्स की भी बात की गई है। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ये जो दो बर्ड्स हैं ये किस पोएम में, इनकी किस पोएम में बात की गई है। ठीक है, तो books this dull and endless strife, यानी क्या कह रहे हैं, book this a dull and endless strife. यहां पोइट बुक को थकाऊ बता रहे हैं, बोरिंग बता रहे हैं। कहने का मतलब है कि बुक्स को पढ़ना एंडलेस संघर्ष करना जैसे है, राइट। किताबों का अध्ययन ऐसे स-, किताबों का अध्ययन करना कुछ ऐसा संघर्ष है जो खत्म ही नहीं हो सकता। किताबों को अगर आप स्टडी करते हैं तो वो एंडलेस स्ट्राइफ है, एक एंडलेस स्ट्राइफ है। ये कई बार एग्जाम में ये वर्ड पूछा गया है कि ये टर्म किस में यूज हुआ है। तो पोइट यहाँ देखिए क्या बता रहे हैं, नेचर की इंपॉर्टेंस को इतना ज्यादा बता रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि जो किताबें हैं ये एकदम बोरिंग होती हैं, थकाऊ होती हैं, ये आपको कभी रियल नॉलेज नहीं दे सकती हैं और इनको अगर आप स्टडी करते रहेंगे तो बिल्कुल एंडलेस संघर्ष करते रहेंगे। आगे देखते हैं, come here the woodland linnet. देखिए लिनेट की बात हो रही है, एक तरह का बर्ड होता है ये, ओके। तो यहाँ पोइट एक बर्ड के बारे में बता रहे हैं जो काफी म्यूजिकल होती है और अच्छा गाती है। तो ये लिनेट बर्ड आप देख सकते हैं। तो पोइट कहते हैं कि यहां आओ और उस लिनेट की आवाज को सुनो, देखो कितना स्वीट और मधुर गाती है। How sweet his, uh, music on my life, देखो कितना स्वीट और मीठा गाना है, मानो वो मेरे जीवन के बारे में गा रही है, इतना मधुर और मीठा गाती है वो। तो देखो उसको, आओ सुनो उसको दोस्तों। There is more of wisdom in it, यानी देखो उसके गाने में, उसकी वॉइस में कितनी विजडम है, कितनी समझदारी है। यानी कोई भी बुक्स, कोई भी बुक्स इतना ज्यादा हमें नहीं समझा सकती, इतनी म्यूजिकल और मीठी नहीं हो सकती। कहने का मतलब यानी कोई भी कोई भी बुक्स ह्यूमन बीइंग से ज्यादा, राइट, इस म्यूजिकल नेचर से, इस म्यूजिकल नेचर से सीख सकते हैं। यानी जो ह्यूमन बीइंग है वो किसी भी बुक से ज्यादा इस, इस जो म्यूजिकल जो नेचर है, ये कह सकते हैं जो लिनेट की वॉइस है, इससे ज्यादा वो सीख सकते हैं। इतनी समझदारी है उसकी वॉइस में। तो ये जो थर्ड स्टैंजा है इसमें वो क्या कहना चाह रहे हैं, एक बार फिर से आप समझ लें कि पोइट यहाँ बुक्स को थकाऊ बता रहे हैं, एंडलेस संघर्ष बता रहे हैं कि अगर आप बुक पढ़ते रहते हैं। वो कह रहे हैं लिनेट की वॉइस को सुनिए कितनी मीठी है, जैसे वो मेरे लाइफ के बारे में गा रही है। वो कह रहे हैं देखो इसमें कितनी समझदारी, यानी कोई भी, कोई भी ह्यूमन बीइंग बुक से ज्यादा इस म्यूजिकल नेचर से सीख सकता है, इतनी समझदारी है इसकी वॉइस में। आगे देखिए अगले स्टैंजा में वो बात क्या करते हैं, ये फोर्थ स्टैंजा है। And hark how blithe the throstle sings, यानी सुनो, हार्क का मतलब है सुनो, तो कितनी खूबसूरती से गाती है वो थ्रोशल। थ्रोसल भी एक तरह की बर्ड होती है, ये देखिए आप देख सकते हैं। तो कितनी खूबसूरती से गाती है वो थ्रोसल। पोइट यहाँ थ्रोसल के बारे में बता रहे हैं, जो ये भी एक तरह की बर्ड ही है, ओके, ये भी एक तरह की बर्ड है। तो पोइट कह रहे हैं उसका भी गाना देखो कितना मीठा है, कितना खूबसूरती से वो गाती है। He too is no mean preacher. Poet यहाँ थ्रोसल बर्ड की क्वालिटी बताते हुए कहते हैं कि वो किसी प्रीचर से, किसी प्रीचर से कम नहीं है, किसी उपदेश देने वाले से वो कम नहीं है। Come forth into the light of things, यानी बाहर आओ दोस्तों और ऐसी दुनिया में आओ जो वास्तव में तुम्हारे आसपास है। ऐसी दुनिया में आओ, यानी मटेरियलिस्टिक लाइफ से बाहर निकल कर आओ जो वास्तव में दुनिया तुम्हारे अगल बगल है, यानी नेचर को महसूस करो। नेचर ही सुपीरियर है, वही ट्रुथ है, उसी को देखो। यानी यहाँ कहने का मतलब है come forth into the light का मतलब है प्रकाश में आओ, वास्तविक दुनिया में आओ, नेचर की दुनिया में आओ, राइट, इन किताबों की दुनिया से बाहर निकलो। Let nature be your teacher, ये लाइन कई बार एग्जाम में पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है। Let nature be your teacher, और नेचर यानी प्रकृति को तुम अपना टीचर बनने दो, प्रकृति से सीखो, उसे सिखाने दो, राइट। रियल लाइफ की मीनिंग नेचर तुम्हें बताएगी और कोई नहीं बता सकता। काफी गहराई है इस लाइन में। कहने का मतलब है कि नेचर जो तुम्हें सिखा देगी वो दुनिया की कोई भी किताब या कोई भी बुक तुम्हें नहीं सिखा सकती है। तो गाइस आई होप ये, अ, पोएम आपको अच्छी लग रही होगी। और बार-बार मैं कह रहा हूं कि आप लोग नोट डाउन करते चलिए। क्लास को देखने के बाद क्लास के बीच में कहीं भी कोई प्रॉब्लम होती है तो क्लास के एंड होने के बाद आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं बहुत ईजी वर्ड्स में आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं ताकि आपको दोबारा ना पढ़ना पड़े। और TGT, PGT, PGT दोनों ही एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट ये पोएम है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये मैं फिर से बताए दे रहा हूं, जो फोर्थ स्टैंजा है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसमें वो यही कहना चाह रहे हैं कि नेचर को अपना टीचर बनने दो, यानी जो किताबें तुम पढ़ रहे हो, किताबों का जो ज्ञान तुम्हारे माइंड पर हावी है, ये वास्तविक जो रियल लाइफ है उससे तुम्हें परिचित नहीं करा सकता। जो नेचर तुम्हें सिखा सकती है, जिस जो लाइट, जो डिवाइन लाइट नेचर तुम्हारे अंदर जला सकती है, वो ये किताबें नहीं जला सकती। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। She has a world of ready wealth, बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है गाइस, यानी नेचर के पास नॉलेज और टीचिंग की एक वेल्थ भरी पड़ी है। बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन, नेचर के पास इतना अधिक है तुम्हें सिखाने के लिए जितना किसी के पास नहीं है। नॉलेज की एक दुनिया है नेचर के पास। Our minds our hearts to bless, और वो वेल्थ हमारे, यानी जो नॉलेज और टीचिंग है नेचर के पास, वो वेल्थ हमारे मन और दिलों को ब्लेस करती है, उन्हें प्योर बना देती है वो knowledge. Spontaneous wisdom breathed by health, और हमारे, और हमें क्या देती है, विजडम देती है, साथ ही साथ हेल्थ देती है, यानी नेचर हमें हेल्थ और विजडम से भर देती है, स्वस्थ कर देती है अगर हम नेचर के नजदीक हैं, और ऐसी बुद्धि देती है जिससे हम रियल लाइफ को समझ पाते हैं। ट्रुथ ब्रीथ्ड बाय चीयरफुलनेस, यानी नेचर किसी के भी हार्ट को चीयरफुल, खुशी से भर देती है। कहने का मतलब है पूरी सच्चाई के साथ खुशियाँ देती है, उसकी खुशी में कह सकते हैं किसी तरह का मेटलिज्म नहीं होता है, वो प्योर होती है, नेचुरल होती है, यानी जिससे ह्यूमन बीइंग को क्या मिलता है, खुशी मिलती है, वास्तविक खुशी मिलती है। ने-, जो आर्टिफिशियल खुशी है वो नेचर नहीं देती है। नेचर जो है हमारे दिलों को वास्तविक खुशियों से भर देती है और हम स्वस्थ रहते हैं, ओके, और हमारे अंदर बुद्धिमत्ता आती है। ये, ये स्टैंजा कहना चाह रहा है। फिफ्थ स्टैंजा था, इंपॉर्टेंट था। अगला देखते हैं सिक्स्थ स्टैंजा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, very important guys. TGT, PGT सभी एग्जाम में ये स्टैंजा कई बार पूछा गया है। One impulse from a vernal wood, देखिए क्या कितनी बड़ी बात यहाँ कही गई है। One impulse from a vernal wood may teach you more of man, of moral evil, good and of good than all the sages can. देखिए कितनी इंपॉर्टेंट लाइन है। यहाँ पोइट अपने दोस्तों से कह रहे हैं कि एक स्प्रिंग सीजन की लकड़ी, राइट, वर्नल वुड का मतलब है स्प्रिंग सीजन की लकड़ी, या कह सकते हैं लकड़ी का कोई टुकड़ा, right, may teach you more of man, right, वो तुम्हें मैन के बारे में, इंसानों के बारे में ज्यादा बता सकता है, उनकी इविल, उनकी अच्छाइयों, उनकी बुराइयों के बारे में ज्यादा बता सकता है, यानी क्या अच्छा है क्या बुरा है। एक स्प्रिंग का टुकड़ा, लकड़ी का टुकड़ा तुम्हें ज्यादा बता सकता है, अच्छाई बुराई तुम्हारी भलाई वो ज्यादा बता सकता है। Then all the sages can, तो किससे कंपेयर कर रहे हैं, then all the sages can, जितना कि सभी सेजेस यानी सभी विद्वान या साधु जिन्हें सोसाइटी में सर्वोच्च समझा जाता है वो भी उतना नहीं बता सकते। तो इस स्टैंजा में, अ, वर्ड्सवर्थ कह रहे हैं कि एक जो वर्नल वुड है, जो लकड़ी का टुकड़ा है, वो इंसान को ज्यादा सिखा सकता है, उसकी अच्छाइयों बुराइयों को बेहतर तरीके से बता सकता है, बजाय उन साधुओं के, उन विद्वानों के जिन्हें सोसाइटी में आप सर्वोच्च समझते हैं। तो क्या अच्छा है क्या बुरा है, ये नेचर तुम्हें जितना अच्छे से समझा देगी उतना कोई भी साधु या संत, कोई सेजेस तुम्हें नहीं समझा सकता। तो ये स्टैंजा गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार मैं बता रहा हूं। अगला देखते हैं, सेवेंथ नंबर देखते हैं। Sweet is the lore which nature brings, sweet is the lore which nature brings, our meddling intellect misshape the beauteous form of things we murder to dissect.
कहने का मतलब है जो नेचर है वो तुम्हें क्या देती है, जो नेचर है वो तुम्हें क्या देती है, स्वीटनेस, फीलिंग और आइडिया देती है। यानी नॉलेज, नेचर हमें नॉलेज नेचर हमें देती है, क्या देती है, नॉलेज देती है, उससे स्वीट कुछ भी नहीं है। लोर मतलब यहाँ नॉलेज है। कहने का मतलब है जो नॉलेज नेचर हमें देती है उससे स्वीट कुछ भी नहीं है। आर मेडलिंग इंटेलेक्ट का मतलब क्या है, बुद्धि। देखिए इंटेलेक्ट का मतलब क्या होता है, बुद्धि। इसका कहने का मतलब ये सेकंड लाइन जो है इसका कहने का ये मतलब है कि जब हम अपने माइंड का यूज करते हैं, अपनी इंटेलेक्ट का यूज करते हैं, मतलब हम रिसर्च करने लग जाते हैं, प्रकृति पर रिसर्च, रिसर्च करने लग जाते हैं। आप देख सकते हैं गाइस, जो साइंटिस्ट हैं, जो साइंस है, उसने नेचर पर रिसर्च किया, पेड़ पौधे काटे गए और उसका नतीजा क्या है आप लोग देख सकते हैं। आप सभी बिसलरी की बोतल लेके आप टहलते हैं, यानी ये रिसर्च का ही नतीजा है, अपनी बुद्धि का ही नतीजा है जो हमने लगाया है, राइट। अपने जो लगाया है कि क्या सही है क्या गलत है। पोइट यहाँ कहना चाह रहे हैं आर मेडलिंग इंटेलेक्ट, यानी जब हम अपनी बुद्धि और विवेक का तर्क का प्रयोग करने लग जाते हैं, तार्किक ढंग से क्या सही क्या गलत ढूँढने लग जाते हैं, तो हम क्या कर देते हैं, misshape the beauteous forms of things, यानी हम जो ब्यूटी है, जो नेचर की ओरिजिनल ब्यूटी है, उसको मिसशेप कर देते हैं, उसे हम बर्बाद कर देते हैं, उसे हम क्या कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं, मिसशेप कर देते हैं। कब? कब? जब हम अपनी बुद्धि का प्रयोग करते हैं। वी मर्डर टू डिसेक्ट, यानी अपने इंटेलेक्ट का गलत तरीके से प्रयोग करके हम नेचर की ओरिजिनल ब्यूटी का मर्डर कर देते हैं, उसे खत्म कर देते हैं। इस, इस स्टैंजा में पोइट ये कहना चाह रहे हैं कि नेचर जो है वो नेचुरल है, प्रकृ-, प्राकृतिक है, उसे आप अपनी बुद्धि का प्रयोग करके ना यूज करें, क्योंकि जब मैन, मैन जो है वो नेचर से बड़ा नहीं है, राइट, क्योंकि नेचर ही हमारी रियल टीचर है, तो उसे अपनी बुद्धि का प्रयोग जब करके हम रिसर्च करते हैं, उसे एनालाइज करते हैं, तो उसकी खूबसूरती को हम बर्बाद कर देते हैं, उसका हम मर्डर कर देते हैं, राइट। तो ये भी स्टैंजा इंपॉर्टेंट था। लास्ट स्टैंजा देखें, स्टैंजा नंबर 8, लास्ट स्टैंजा है, इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछ लिया जाता है लास्ट स्टैंजा, ये लाइंस, अ, किस स्टैंजा की हैं, तो लास्ट स्टैंजा की हैं। Enough of science and of art, यानी बहुत हो गया, अपनी साइंस और आर्ट्स की थ्योरीज को अब बंद करो, बहुत हो गया, रिसर्च करना बंद करो, विवेक का प्रयोग करना बंद करो। पोइट अपने फ्रेंड्स को समझाते हैं कि साइंस और आर्ट का, यानी ये जो फिलॉसफी तुम पढ़ रहे हो, जो साइंस के रिसर्च तुम कर रहे हो, इस, इन सबको पढ़ना बंद करो। Close up those barren leaves, यहां पर बैरन, अ, का मतलब बंजर है, आपको पता है बैरन लीव्स किसको कहा गया है, बैरन लीव्स कहा गया है बुक्स के पन्नों को। तो पोइट क्या कह रहे हैं, सब बंद करो, इन बंजर पत्तों को बंद करो, ये तुम्हें नेचर का असली मतलब नहीं सिखा सकती। नेचर को जानने के लिए तुम्हें क्या करना होगा, come forth and bring with you a heart that watches and receives, यानी बाहर आओ अपने प्योर हार्ट के साथ, प्योर दिल के साथ बाहर आओ, जिसमें, जिसमें मेटलिस्टिक, अ, कह सकते हैं सोसाइटी का कोई प्रभाव ना हो। जो क्या करेगी, द वॉचेस एंड रिसीव, जो दिल क्या करेंगे, जो नेचर के प्रभाव को देख सकेंगे, रिसीव कर सकेंगे, ग्रहण कर सकेंगे, नेचर को एंजॉय कर सकेंगे, उसका आनंद ले सकेंगे, उसे फील कर सकेंगे। तो इस लास्ट स्टैंजा में वो यही कहते हैं कि अपनी साइंस की रिसर्च को बंद करो, राइट, साइंस और जो आर्ट्स की थ्योरीज हैं इनको बंद करो, और ये जो बैरन, बैरन जो लीव्स हैं, लीव्स हैं इनको बंद कर दो। बुक के पेजेस को पोइट बैरन लीव्स कह रहे हैं। कई बार पूछा गया है कि बैरन लीव्स किसको कहा गया है, तो बुक्स के पेजेस को कहा गया है, इनको बंद कर दो। और जो प्योर हार्ट है, जो गॉड ने तुम्हें दिया है प्योर हार्ट, जिसमें किसी भी मेटलिज्म का प्रभाव ना हो, उस दिल के साथ बाहर आओ और देखो, रिसीव करो, राइट। क्या रिसीव करो? नेचर की ब्यूटी को रिसीव करो, राइट, आनंद लो नेचर का गई, और नेचर ही तुम्हारी रियल टीचर है। तो ये पोएम थी, छोटी सी पोएम थी, बड़ी ही इंपॉर्टेंट थी William Wordsworth की। आई होप आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा ये पोएम आपको कैसी लगी। टेबल टर्न आपके TGT PGT दोनों ही एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कमेंट करके गाइस हमको जरूर बताइएगा पोएम आपको कैसी लगी। और कहीं भी कोई भी क्वेश्चन हो, क्लास के बाद डायरेक्ट आप मुझे कॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, आप डायरेक्ट मुझे कॉल कर सकते हैं। चलिए, थैंक यू वेरी मच, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, बाय बाय।